नवस्कार में कपीश बला और आप देख रहे हैं उदेपूर खबर डबोक थाना शेतर की सिमेंट फेक्टरी में ओइल टेंक में बलास्टे तीन व्यक्तियों के गंभीर गायल होने की सूचना है बताया जा रहा है कि जेके सिमेंट फेक्टरी केमिकल से भरे टेंक में वेल्डिंग करने के दोरान गटना होना सामने आया है तीनों गंभीर गायलों का उदेपूर के जेके फोर्टीज में इलाज मोहिया करवाया जा रहा है ओयल टेंक में वेल्डिंग होने के कारिये से गेस बन जाने से विस्पोर्ट होने का मामला सामने आया। जो तीन लोग गायल हुए हैं वह साउत के ठेकेदार के अंतरकत कारिये करते थे। गायल हुए कर्मियों के नाम आशिस त्रिपाटी और केलास प्रजापत बताया जा रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार जिन टेंकों में गुजराद जामनगर से आकर वेस्ट ओयल के टेंक कर खाली होते हैं। उन टेंकों में प्रती टेंक किसमें 25,000 लीटर ओयल भरा होता है जो पावर प्लांट को चलाने में काम लिया जाता है। हाला कि सारे परिस्टर को सीच कर दिया गया है गटना सवेरे 10 बजे की बताई जा रही है। आसपास के सितरवाशियों के अनुसार विस्पोर्ट होने से धमाके की आवास तो आई थी साथ ही कई देर तक दुआ भी छाया रहा। मोके पर प्रसाशनिक जापते के साथ ही कई दमकल की गाड़िया मोके पर पहुची। कमपनी में लगे फायर सेफ्टी एक्यूमेंट से गटना पर काबू पा लिया गया है। और हेलमेट अगरा कुछ मेंगा है। और कहीं चोट आई तोड़ी आपको किसने आप कौन सी कंपनी में आपको हुआ है निट्व एलक्विश्टी मांगिलाजी के पास में ये इसमें जेके सिमेंट उद्योग में यूसी सी डवल में ना अच्छी तबी हिलाज कॉन गरवा हुआ है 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 हुआ है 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 बिल्कुल बता हो इसके लिए इस बतारे नहीं वह इती चोट लगी तरह चेट जो भी मौहाज रसी हूँ दिल्वाएंगे ठीक ना बगवानि न चर्वाद बिल्कुल बहुत आप तो बहुत मुश्कित हैं उनकी के लास के तो उसके तो कम लगी है आप से कम लगी आपके जाधर को नहीं आप रेस्ट को ज्यादा